jeevan utsah news की आज दिन भर की 10 बड़ी खबरों में आपका स्वागत है।
नगर निगम चुनाव में इस बार छियासी हजार छह सौ पचास मतदाता डालेंगे वोट। नगर निगम शिमला के चुनाव के लिए जिला प्रशासन ने गुरुवार को सभी चौंतीस वार्डों की मतदान सूची का प्रारूप जारी कर दिया है। जिला प्रशासन की वेबसाइट के अलावा नगर निगम कार्यालय में इस सूची का प्रारूप उपलब्ध करवाया गया है। इसमें हर वार्ड की मतदाता सूची फोटो सहित उपलब्ध करवाई गई है। इस बार नगर निगम चुनाव में छियासी हजार छह सौ पचास मतदाता नगर निगम की सरकार चुनने के लिए मतदान करेंगे। अस्पतालों में पीएसए प्लांट के तकनीकी कर्मचारियों को निकालने के दिए आदेश। प्रदेश में बढ़ते कोरोना मामलों के बीच अस्पतालों में लगे पीएसए के करीब 102 तकनीकी कर्मचारियों को निकालने की प्रक्रिया जारी है। इनमें से जिला सोलन के अस्पतालों में तैनात 30 कर्मचारी शामिल हैं। सरकार ने इन्हें निकालने के आदेश जारी कर दिए हैं। इन सभी कर्मचारियों पर अब बेरोजगारी की तलवार लटक गई है। पौंग बांध विस्थापन पर केंद्र, राजस्थान व हिमाचल सरकार को सुप्रीम कोर्ट ने जारी किया नोटिस। HIMACHAL PRADESH के बहुचर्चित पौंग बांध विस्थापितों के पुनर्वास से जुड़े मामलों में सुप्रीम कोर्ट ने कड़ा संज्ञान लिया है। शीघ्र अदालत ने केंद्र सरकार सहित Rajasthan, Himachal Pradesh high power committee और बीबीएमबी को नोटिस जारी कर जवाब तलब किया है। मामले की सुनवाई 8 मई को निर्धारित की गई है। भांग की खेती को वैध करने के मामले में पाँच सदस्यीय कमेटी गठित। HIMACHAL PRADESH में भांग की खेती वैध करने के लिए मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने गुरुवार को सदन में पाँच सदस्यीय कमेटी के गठन का ऐलान किया है। यह कमेटी एक महीने के भीतर सरकार को रिपोर्ट देगी कि भांग की खेती का वैध किया जाए। सीएम ने सदन में कमेटी बनाने का प्रस्ताव रखा। इसमें पक्ष और विपक्ष के पाँच सदस्य शामिल होंगे। राजस्व व बागवानी मंत्री जगत सिंह नेगी की अध्यक्षता में यह कमेटी रिपोर्ट तैयार करेगी। आईजीएमसी टांडा मेडिकल कॉलेज में छह माह में शुरू होगी रोबोटिक सर्जरी। आईजीएमसी शिमला और मेडिकल कॉलेज टांडा में पायलट आधार पर छह माह में रोबोटिक सर्जरी की सुविधा शुरू हो जाएगी। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने यह जानकारी स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों की बैठक की अध्यक्षता करते हुए दी। इस संबंध में जल्द ही चिकित्सकों व अन्य स्टाफ को प्रशिक्षण दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि विभिन्न श्रेणियों की आवश्यक रोबोटिक सर्जरी शुरू करने के लिए चिकित्सकों और अन्य कर्मचारियों की संख्या की एक विस्तृत रिपोर्ट स्वास्थ्य सचिव पंद्रह दिनों के भीतर प्रस्तुत की जाएगी। शिमला के ऐतिहासिक चर्च में मनाया गया गुड फ्राइडे। रिज मैदान पर स्थित क्राइस्ट चर्च में शुक्रवार को गुड फ्राइडे मनाया गया। प्रभु ईसा मसीह के बलिदान को याद करते हुए विश्व शांति के लिए मौन रखा गया और प्रार्थना की गई। प्रार्थना सभा के बाद भगवान मसीह की शिक्षाओं पर सभा का आरंभ हुआ। इस मौके पर सैकड़ों ईसाई धर्म के अनुयायी चर्च में एकत्रित हुए और दीप प्रज्वलित किए। दिन भर चले प्रार्थना सभा में ईसा मसीह की शिक्षाओं पर प्रकाश डाला गया। सभा में प्रेम और क्षमा के महत्व पर बल दिया गया।
तीन साल बाद समर टूरिस्ट सीजन के लिए 40 फीसदी तक अधिक बुकिंग। टूरिस्ट सीजन के लिए बुकिंग में इस बार 40 फीसदी तक इजाफा हुआ है। कोरोना के बाद देश भर के सैलानी हिमाचल के पर्यटन स्थलों का रुख करने के लिए आतुर हैं। अप्रैल, मई और जून के लिए शिमला, मनाली, धर्मशाला, चायल, कसौली और डलहौजी के होटलों में कमरों की बुकिंग में तेजी आई है। टूर ऑपरेटरों का कहना है कि स्कूलों में परीक्षाएं खत्म हो गई हैं और कोरोना के बाद इस साल लोग परिवार के साथ घूमने के लिए तैयारियों में जुट गए हैं। जी ट्वेंटी सम्मेलन के प्रतिनिधि तकनीक और विज्ञान पर चर्चा के साथ करेंगे योग। जिलाधीश डॉक्टर निपुण जिंदल ने धर्मशाला में जी ट्वेंटी सम्मेलन को लेकर तैयारियों की समीक्षा के लिए बैठक की अध्यक्षता करते हुए कहा कि 19-20 अप्रैल को धर्मशाला में होने वाले जी ट्वेंटी सम्मेलन में तकनीक और विज्ञान पर चर्चा के अलावा डेलीगेट्स योग भी करेंगे। 20 अप्रैल को आयुष विभाग के सौजन्य से मेहमानों के लिए सुबह साढ़े छः बजे आयोजन स्थल पर योग सत्र होगा। करीब पौने घंटे के इस सत्र में आयुष विभाग के प्रशिक्षक डेलीगेट्स को योग करवाएंगे। धर्मशाला स्टेडियम में मैच देखने आ सकते हैं दलाई लामा, एचपीसीए देगा निमंत्रण। हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में 10 साल बाद मई में होने वाले आईपीएल मैचों को देखने के लिए दलाई लामा स्टेडियम में आ सकते हैं। इसके लिए Himachal Pradesh cricket association Dalai Lama को निमंत्रण देने की तैयारियां कर रहा है। मैचों को लेकर इसी माह होने वाले बैठक में दलाई लामा सहित अन्य मेहमानों के नामों की लिस्ट फाइनल की जाएगी। हिमाचल में छह दिन मौसम साफ रहने के आसार। हिमाचल प्रदेश के सभी क्षेत्रों में गुरुवार को मौसम साफ रहा। धूप खिली रहने से ऊना में अधिकतम तापमान इकतीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला ने 12 अप्रैल तक प्रदेश में मौसम साफ बना रहने की संभावना जताई है। इस दौरान अधिकतम तापमान में और अधिक बढ़ोतरी होने के आसार हैं। प्रदेश में मौसम खुलते ही अब सुबह और शाम के समय ठंडक कम होना शुरू हो गई है।